Hello friends, you are welcome in million concepts of English. हम टीजीटी 2021 के लिए लिटरेचर पढ़ रहे हैं और william wordsworth पर ये थर्ड वीडियो है, जिसमें सेकंड पार्ट पढ़ेंगे on intimations of immortality from recollections of early childhood. इसके पहले पार्ट में हम स्टेंजा फर्स्ट से लेकर सेवन्थ तक पढ़ चुके हैं। ये लास्ट स्टेंजा हैं, स्टेंजा 8 से लेकर 11 तक। पिछले स्टेंजा में यानी कि सेवन्थ स्टेंजा में आपने पढ़ा था कि एस टी कॉलेज का जो बॉय है, 6 वर्ष का लड़का है, वो खेल रहा है, तो उसी को खेलते हुए देखकर william wordsworth सेकंड स्टेंजा डिस्क्राइब करते हैं और कहते हैं कि जब बालक इस दुनिया में आता है तो विभिन्न प्रकार के जो है रोल अदा करता है, कभी बचपन, जवानी, बुढ़ापा, बहुत सारे रोल अदा करता है। फिर उसी बालक को देखकर कहते हैं दाऊ, यानी कि हे बचपन, दाऊ यहाँ पर आया है उस बालक के लिए, उस बचपन के लिए, उस चाइल्डहुड के लिए, हुज एक्सटीरियर सेम्बलेंस, यानी कि उस बालक का जो बाहरी रूप है, डथ बिलाई धोखा देता है, यानी कि झूठी, अ, रूप प्रदर्शित करता है। दाई सोल्स इमेंसिटी, तुम्हारे आत्मा की ग्रेटनेस का, तुम्हारी आत्मा के विशालता का। तो कहते हैं कि हे बालक, तुम दिखने में तो जो बाहरी रंग रूप है ऐसा नहीं लगता कि तुम बहुत महान हो, लेकिन तुम्हारी आत्मा जो है बहुत ज़्यादा महान है। फिर उसको कंपेयर करते हुए कहते हैं, उसको एड्रेस करते हैं, दाऊ बेस्ट फिलोसफर, तुम सबसे अच्छे दार्शनिक हो। Who yet doth keep thy heritage, तुम अभी भी अपनी विरासत को अपने पास रखे हुए हो। कौन सी हेरिटेज की बात कर रहे हैं? जब बालक इस दुनिया में आता है, जैसे कि पिछले पढ़ा था, वह ईश्वर लोक की स्मृतियों को साथ लेके आता है। तो कह रहे हैं तुम उस एटर्नल लाइट के को अभी भी अपने साथ रखे हुए हो। दाऊ आई अमोंग द ब्लाइंड, यानी कि तुम हम अंधों में, अंधे कौन से? हम जो लोग आध्यात्मिक रूप से अंधे हैं, उस, उन अंधों में तुम अकेले आंख वाले हो। दैट डीफ एंड साइलेंट, जो मूक होकर के और ध्वनि रहित भाव से रीडेस्ट द एटर्नल डीप, अपनी अंतर आत्मा में जाता है और वहाँ ईश्वर का अध्ययन करता है, ईश्वर के बारे में जानता है। Haunted for ever by the eternal mind, और तुम्हारा मस्तिष्क हमेशा तुम्हारा जो आंतरिक बुद्धि है उसमें ईश्वर के दर्शन करता रहता है। फिर उसको क्या कहते हैं, माइटी प्रोफेट सीर ब्लेस्ड। फिर कभी यहाँ पर बालक को एक शक्तिशाली पैगंबर और सीर ब्लेस्ड का मतलब होता है सुखी भविष्य दृष्टा। देखिए ब्लेस्ड माने सुखी हो गया और सीर माने होता है जो दृष्टा, जो आपको फ्यूचर देख सके। तो तुम महान पैगंबर हो और एक सुखी भविष्य दृष्टा हो। On whom those truth do rest which we are toiling all our lives to find, in darkness lost darkness of the grave. तो यहाँ पर कह रहे हैं कि तुम इस प्रकार के मसीहा हो जिस पर वो ट्रुथ डू रेस्ट, जिसमें वो सच्चाइयाँ बसती हैं, यानी कि जिसकी आत्मा में सच्चाइयाँ बसती हैं। बालक के मन में हमेशा सच्चाइयाँ रहती हैं, और कौन सी सच्चाई रहती हैं? ईश्वर लोक की। Which we are toiling all our life to find, ऐसी सच्चाइयों को जो हम बड़े लोग, वी और वी आर का मतलब है हम बड़े लोग, toiling all our life to find, अपने पूरे जीवन भर उनको पाने की जुगत में मेहनत करते रहते हैं। In darkness lost the darkness of the grave, कह रहे हैं हम अंधेरे में ही खोए रहते हैं। तो अंधेरे में खोने का मतलब है हम सांसारिकता के अंधेरे में खोए रहते हैं, और डार्कनेस ऑफ द ग्रेव, और सारे जीवन भर इसी अंधेरे में भटकते भटकते ग्रेव तक पहुंच जाते हैं। Thou over whom thy immortality broods like the day और a master over a slave. तो कह रहे हैं thou over whom thy immortality, इन तेरे तुम्हारे ऊपर जो है इमोर्टलिटी माने कि अमरता का, यानी कि ईश्वर का एक वरदान है अमर जो, और तुम्हारे पास जो इमोर्टलिटी है ऐसे चमकती है, ब्रूड्स लाइक द डे, दिन के तरह चमकती है, the master over a slave, जिस प्रकार एक मालिक अपने स्लेव पर जो है कंट्रोल करता है। फिर आगे कह रहे हैं A presence which is not to be put by. बोले मैं तुम्हारे अंदर एक ऐसी प्रेजेंस देख रहा हूँ, which is not to be put by, तो ऐसी आत्मा जो तुम्हारे अंदर शक्ति है या तुम्हारे अंदर जो ईश्वर के गुण उपस्थित हैं उसको अवहेलना नहीं की जा सकती, यानी कि उसको अनदेखा नहीं किया जा सकता। दाऊ लिटिल चाइल्ड, तुम छोटे बच्चे हो, नहीं तुम छोटे बच्चे हो, yet glorious in the might, लेकिन फिर भी तुम्हारे अंदर वो चमकदार शक्ति है ऑफ हेवन बॉर्न फ्रीडम, उस स्वर्गीय स्वतंत्रता की, ऑन दाई बीइंग हाइट, जो तुमको ऊंचाइयों तक पहुंचाती है। तो कह रहा है ये सब बातें तुम्हारे ऊंचे होने को दर्शाती हैं, यानी कि तुम में अभी भी ईश्वर के सारे गुण, ईश्वर के यहाँ से तो आए हो तो वही सारे गुण, यानी जो दिव्य प्रकाश है वो तुम्हारे अंदर अभी भी बसा हुआ है। फिर उससे एक क्वेश्चन करते हैं, क्या क्वेश्चन करते हैं? Why with such earnest pain dost thou provoke, फिर इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो, क्यों दर्द सह रहे हो? वाई क्यों, विद सच अर्नेस्ट इतनी तीव्रता से, पेन दर्द सह रहे हो, दाउ प्रवोक द ईयर्स बड़े होने के लिए। तो यहाँ कह रहे हैं जब बचपन में इतनी सारी खूबियाँ हैं, तुम्हारे अंदर ईश्वर लोक की सारी जानकारियाँ हैं, तो फिर क्यों तुम बड़ा होना चाह रहे हो? दाउ प्रवोक द ईयर्स, प्रवोक का मतलब है यहाँ पर तुम व्यस्तता को बुलाने के लिए क्यों आमंत्रण दे रहे हो। प्रवोक का मतलब होता है आमंत्रण देना, इनवाइट करना। द ईयर्स माने व्यस्कता यानी कि उम्र दराज होना। तुम बचपन में हो तो बचपन में ही अच्छे हो, फिर क्यों बड़े होने के लिए इतनी बड़ी मेहनत कर रहे हो? To bring the inevitable yoke, तुम क्यों उस इनएविटेबल योक माने भार, जुआ का बोलते हैं जिसको, जो बैलों के गले में डाला जाता है, तुम उस जुआ को, जुआ कौन सा है? व्यस्तता का, यानी कि बड़े होने का। Thus blindly with blessedness at strife, जिसमें तुम अंधाधुंध अपने ब्लेसनेस को, यानी यहाँ पर ब्लाइंडली का मतलब है बिना सोचे समझे, दाई ब्लेसनेस अपने वरदान को, एट स्ट्राइफ जीवन के संघर्ष से क्यों बदलना चाह रहे हो। अब पूरी लाइन का एक बार फिर अर्थ जान लेते हैं।
पूरे का अर्थ है कि तुम उम्र दराज बनने के लिए क्यों इतनी मेहनत कर रहे हो और क्यों जो अनिवार्य जुआ है, जो जीवन का संघर्ष है, यानी कि प्रौढ़ अवस्था है, तो उसमें क्यों आना चाह रहे हो और क्यों बिना सोचे समझे अपने वरदानों को जीवन के संघर्ष से बदल लेना चाहते हो। फुल सून, बहुत जल्दी ही, यानी कि अभी तुम बचपन में हो तो बहुत जल्दी ही thy soul shall have her earthly freight, कि तुम्हारी जो सोल है इस अर्थली फ्राइट, इस धरती के बोझ को, यानी कि धरती का बोझ माने सांसारिकता का बोझ, कौन सा होता है? खाने का, कमाने का, एंड कस्टम्स, और उसकी रीति रिवाजें। कस्टम माने प्यार, स्नेह, ग्रीड, ये बहुत सारे आदतें होती हैं। ये upon lie upon thee with a weight, तो कह रहा है ये बहुत जल्दी ही तुम्हारे भाग्य में ये जीवन जो अर्थली फ्राइट हैं, यानी कि खाने कमाने का सांसारिक बोझ है और उसकी रीति रिवाज हैं, lie upon thee with a weight, तुम्हारे ऊपर एक बोझ के समान लद जाएँगी, हैवी एज फ्रोस्ट, और इतनी भारी होंगी जितनी भा-, जितना कि भारी पाला होता है, and deep almost as life, और इतनी गहरी होंगी जितना कि गहरा जीवन होता है। तो कहने का मतलब है यदि तुम एक बार इस मुसीबत में, यानी कि ज-, बड़े होने की मुसीबत में फंस जाओगे तो केवल मरने के बाद ही, डीप ऑलमोस्ट एज लाइफ का मतलब है तो तुमको केवल मरने के बाद ही इन सारी बातों से छुटकारा मिलेगा। स्टैंजा नाइन्थ है, तो इस नाइन्थ स्टैंजा में बता रहे हैं कि बचपन अभी चला गया है, यानी कि ये पास्ट चला गया है, लेकिन इसकी यादों में अभी भी कुछ स्मृतियाँ बची हुई हैं, अभी भी याद है जिनमें कुछ, कुछ, कुछ ना कुछ है। तो कह रहे हैं O joy that in our embers, तो ओ जॉय कह रहे हैं बड़े ही सुख की बात है, बड़े ही आनंद की बात है। इन आवर एम्बर्स, देखिए एम्बर्स शब्द जो है इसका अर्थ होता है राख, तो बचपन की स्मृतियों की राख, यहाँ अर्थ है हमारे बचपन की स्मृति की राख। Is something that doth live, इसमें कुछ ऐसा है जो अभी भी जीवित है। जैसे किसी राख के अंदर बाहर से तो दिखाई नहीं देता, लेकिन उसके अंदर कहीं ना कहीं आग होती है। तो कह रहे हैं बचपन की स्मृतियों में अभी भी कुछ ऐसा है जो स्मृतियाँ जीवित हैं। दैट नेचर येट रिमेम्बर्स, जिसको अभी भी याद रखा है। What was so फॉरगेटिव, जो भाग गया है। तो फॉरगेटिव कहा गया है बचपन को। तो कह रहा है बचपन की स्मृतियाँ अभी भी हैं जिनमें जो बचपन भाग गया है लेकिन उसकी स्मृतियाँ अभी भी बची हुई हैं। तो यहाँ पर ये बता रहे हैं कि कैसे इन बची हुई स्मृतियों से, बचपन की यादों से जो हमको मिला है उससे किस प्रकार फ़ायदा उठाया जा सकता है। क्या कह रहे हैं? The thought of our past year in me doth breed, जो पिछले समय के यानी कि जो बचपन की यादों का जो समय था, मी डथ ब्रीड मेरे अंदर कुछ भाव उत्पन्न करते हैं। परपेचुअल बेनिडिक्शन, परपेचुअल बेनिडिक्शन का मतलब है निरंतर, परपेचुअल का मतलब होता है निरंतर और बेनिडिक्शन का मतलब होता है कृतज्ञता। तो बचपन की यादों ने मेरे अंदर कृतज्ञता के भाव उत्पन्न किए हैं। नॉट इंडीड, वो भाव इसलिए नहीं है for that which is most worthy और टू बी ब्लेस्ड, कि बचपन बहुत के समय बहुत अच्छा था इसलिए बचपन की प्रशंसा की जानी चाहिए, ऐसा भाव इसलिए नहीं है। मेरी कृतज्ञता इस कारण नहीं है कि मैं बचपन की प्रशंसा करूं। फिर किस लिए है? फिर कह रहे हैं delight and liberty the simple creed of childhood, whether busy or at rest with new fledged hopes still fluttering in the breast. बहुत ध्यान से सुनना, यहाँ कवि बता रहा है कि उसको प्रकृति ने बचपन में जो आशीर्वाद दिया था तो वह उसका कितना आभारी है, और बता रहा है कि बचपन की जो स्मृतियां हैं उसने उसको बहुत कुछ दिया है। तो क्या क्या दिया है उसकी गिनती करिए। क्या दिया है? डिलाइट, एक तो उसको दिया है डिलाइट एंड लिबर्टी, तो भाई उस आनंद के लिए जो बचपन ने उसको दिया है, लिबर्टी जो बचपन ने उसको दिया है उसके लिए आभारी है। And simple creed of childhood, बचपन ने वो विश्वास दिया है जो किसी भी व्यक्ति में सहजता से विश्वास कर लेता है। देखिए बालक को आप अगर आप कोई बात बताएंगे तो बालक बहुत ही सहजता से उस बात को सच मान लेगा। तो बचपन ने उसको क्या दिया है? एक डिलाइट दी है, लिबर्टी दी है और सिंपल क्रीड ऑफ चाइल्डहुड, बचपन में सहज रूप से विश्वास होता था, हो जाता है, तो उस विश्वास करने की उसको आदत दी है। With new fledge of hopes, sorry sorry whether busy or at rest, चाहे बिजी हो या रेस्ट आराम कर रहे हो किसी भी समय। विद न्यू फ्लेज्ड होप्स, नए नई पंखों वाली आशाएँ दी हैं, still fluttering in his breast, जो अभी भी उसके हृदय में बस रही हैं। तो पहले बात कही कि मैं बचपन की स्मृतियों का किस प्रकार आभारी हूँ, क्योंकि बचपन ने मुझको खुशी दी है, मुझको स्वतंत्रता दी है और सहज विश्वास करने किसी भी परिस्थिति में, चाहे बिजी हो या रेस्ट हो, सहज विश्वास करने की प्रकृति दी है और नई नई आशाओं को मेरे दिलों में, मेरे दिल में जो है जगा दिया है। फिर अगले कह रहे हैं, not for these I raise the song of thank and praise. बोले मैं प्रशंसा के, बचपन की प्रशंसा में जो गीत गा रहा हूँ, तो बोले ये गीत इसलिए नहीं है कि मैं बचपन का आभारी हूँ, बल्कि कुछ और कारण बता रहा है। तो वो कारण अगले बता रहा है कौन से हैं। But for those obstinate questions, बल्कि ये जो आभार है उन प्रश्नों के लिए है, उन जिद्दी प्रश्नों के लिए है। कौन से जिद्दी प्रश्न हैं, देखिए मैं, मैं आपको सुना रहा हूँ। बचपन में वर्ड्सवर्थ ने प्लेटो जो दार्शनिक हैं उनका एक दर्शन पढ़ा था कि इस संसार में जितनी भी चीज़ें हैं वो छाया मात्र हैं, उनका असली मॉडल तो ईश्वर के यहाँ रखा है। तो ईश्वर के यहाँ, यानी कि हम इस दुनिया में जितनी भी फिजिकल चीज़ें या भौतिक वस्तुओं को देखते हैं वो सब उन वस्तुओं का छाया मात्र हैं जो ईश्वर के यहाँ हैं। तो बचपन में इसने इस बात को मान लिया। अब मान लिया तो कह रहे हैं कि इस दुनिया की जितनी भी चीज़ें हैं तो उसमें एक कन्फ्यूजन की स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि वो सच में है या छाया मात्र है। तो कह रहा है इन अडिग प्रश्न, जो ये अडिग प्रश्न थे, तो उस, उस इन अडिग प्रश्नों के जवाब, जवाब जो हैं बचपन ने दिए हैं। कैसे, अब इसको पढ़ते हैं। But for those obstinate questions, बल्कि उन जिद्दी प्रश्नों के लिए, of sense and outward thing, जिसको मैंने बुद्धि के द्वारा देखा, एंड आउटवार्ड थिंग, और जिस, जिसको मैंने भौतिक जगत की वस्तुओं को देखा, फॉलिंग फ्रॉम अस, उनमें मैं खोता गया। वैनिशिंग, वो मुझ, जब मुझको देखता था तो मैं उसमें अपना अस्तित्व खो खो देता था, वैनिशिंग हो जाता था, यानी कि मैं उन्हीं वस्तुओं को देखते देखते उन्हीं वस्तुओं में रम जाता था। Blank misgiving of a creature, ये बचपन में जो चीज़ें थीं और जब मैं अभी भी उन वस्तुओं को देखता हूँ तो देखते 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 मैं उनको क्या हो जाता हूँ, ब्लैंक मिसगिविंग, ब्लैंक मिसगिविंग का मतलब है कि मैं उनमें बेसुध हो जाता हूँ और फिर मुझको ऐसे संदेह होते हैं। Moving about in the world not realise, तो कोई आम घूमने वाला व्यक्ति इस संसार में उन संदेहों को महसूस नहीं कर सकता जो मैंने महसूस किए हैं। और ये क्वालिटी किसने दी है मुझे? बचपन ने दी है। मैं इनके लिए आभारी हूँ। फिर अगले कह रहे हैं हाई इंस्टिंक्ट, इतना उच्च सहज ज्ञान मुझको दिया है, before which our mortal nature did tremble like a guilty thing surprise. तो यहाँ पर कह रहे हैं कि बचपन ने मुझको वो सहज बुद्धि दी है, अगर मैं उस सहज बुद्धि, उस सहज बुद्धि से मेरे अंदर का जो मोरल नेचर है, जब मेरे को जानकारी हो जाती है कि वास्तविकता क्या है, तो मैं ऐसे कपकपा जाता हूँ जैसे कोई गुल्टी व्यक्ति देखकर डर जाता है। फिर और आभार प्रकट कर रहा है, इस इन, इन लाइनों में भी कवि जो है आभार को दर्शा रहा है। तो कैसे आभार दर्शा रहा है? But for those first affections, बोले मैं उन प्रथम स्मृतियों से उत्पन्न जो अफेक्शन है, स्नेह है, उनके लिए भी आभारी हूँ। दोज शैडोई रिकलेक्शंस, उन यादों को जो अब धुंधली हो गई हैं, उनके लिए भी आभारी हूँ। And be that what they may, चाहे वो स्मृतियाँ किसी भी प्रकार की रही हों, लेकिन मैं उनका आभारी हूँ। और वो स्मृतियाँ चाहे किसी भी प्रकार की रही हों, are yet the fountain light of all our day, ये सारी स्मृतियाँ जो बचपन की हैं, बचपन के वो आशीर्वाद की बात कर रहा है, बचपन के जो आशीर्वाद हैं वो उसके पूरे जीवन भर एक फाउंटेन लाइट रहे हैं, यानी कि उसके संपूर्ण जीवन के लिए एक आनंद का स्रोत हैं। Are the are yet a master light of all our seeing, जो हम अपने संपूर्ण जगत को देख रहे हैं इस संसार में, वो बचपन की यादें, वो बचपन की ब्लेसिंग्स किसका काम कर रही हैं? वो काम कर रही हैं मास्टर लाइट का, प्रमुख मार्गदर्शक ज्योति के समान काम कर रही हैं, वो हमारा पथ प्रदर्शन कर रही हैं। अपहोल्ड अस, फिर कह रहे हैं Uphold us cherish, uphold us का मतलब है हमको सपोर्ट करती हैं, मदद करती हैं। चेरिश, चेरिश का मतलब है हमको ऊपर उठाने में। चेरिश शब्द का अर्थ होता है पोषण, यानी कि नरिशमेंट देना। तो हमको नरिशमेंट दे करके ऊपर उठाती हैं। बचपन के वो आशीर्वाद जिसने मुझको सहज बुद्धि दी है, जिसने मुझको सहज विश्वास करने की शक्ति दी है, जिसने मुझको डिलाइट दिया है, जिसने मुझको पावर दी है, तो वो चीज़ें, लिबर्टी दी है, वो चीज़ें क्या करती हैं, अपहोल्ड अस चेरिश, हमको पोषण देते हुए ऊपर की ओर उठाने में मदद करती हैं। And have power to make our noisy years. तो यहाँ पर नॉइजी ईयर्स का जो मतलब है, उनमें इतनी शक्ति होती है कि हमारे जो नॉइजी ईयर्स हैं, तो नॉइजी ईयर्स हमारे जीवन के जो कष्टपूर्ण दिन हैं, हर एक व्यक्ति के जीवन में कुछ ना कुछ कष्ट आते हैं। Seems movement in the being of the eternal silence, यानी कि ईश्वर के मार्ग तक पहुँचते पहुँचते हमारे जीवन में जो कष्ट आते हैं, तो वो कह रहे हैं वो एक मूमेंट की तरह क्षण भर मात्र प्रतीत होते हैं। समझ में आया? कह रहे हैं कि उन बचपन की जो आशीर्वाद हैं तो उसने हमको ऐसी शक्ति प्रदान की है कि वो हमारे जीवन को तरक्की प्रदान करती हैं। और ऐसा लगता है कि जब भी हमारे जीवन में कष्ट आते हैं तो वो शक्ति हमको बताती है कि कष्ट जो जीवन में आए हैं वो क्षणभंगुर हैं और कुछ समय बाद चले जाएँगे। Truth that wake to perish never, तो ये ऐसी शक्ति को, ऐसी सच्चाई को उत्पन्न करते हैं कि वो टू पेरिश नेवर, जो कभी भी समाप्त नहीं होगा। अब किस शक्ति, किस सच्चाई की बात करते हैं, वो सच्चाई समझ लीजिए। कह रहे हैं ये रहा आपका वर्तमान जीवन, ये लाइफ है, और लाइफ जो है फुल ऑफ सफरिंग्स है, और ये जीवन के बाद का समय है और ये जीवन के पहले का समय है, बिफोर। इन दोनों समय में, जीवन के बाद के समय में और जीवन के पहले समय में खुशियाँ ही खुशियाँ हैं और लाइफ जो है संघर्षों से भरी हुई है। तो ये सच्चाई जो है बचपन ने उसको प्रदान की है। ये फिलॉसफी है इनके कहने की कि अब जो जीवन जो है क्षणभंगुर मार है तो है, और यहाँ पर जो मुसीबतें आती हैं वो भी क्षणभंगुर हैं, वो भी नहीं लंबे समय तक रहेंगी। और ऐसा विश्वास जिस बचपन ने उसको जगाया है टू पेरिश नेवर, वो कभी भी समाप्त नहीं होगा। फिर आगे कह रहे हैं Which neither listlessness nor mad endeavour nor man or boy nor all that is at enmity with joy can utterly abolish or destroy. यानी कि उसको ऐसा सुख प्रदान किया है जिसको कैसा सुख प्रदान किया है, नाइदर लिस्टलेसनेस, जिसको ना ही नीरसता, यानी कि इस सच्चाई को ना तो जीवन की नीरसता, nor mad endeavour, mad endeavour का मतलब होता है पागल कर देने वाले प्रयास। तो पागल कर देने वाले प्रयास को किसे कहा है? कहा है कि जब इंसान इस दुनिया में आता है तो धन कमाने के लिए ही लग जाता है, और धन कमाने के इसी प्रयास को william wordsworth मैड एंडेवर कहते हैं। तो कह रहे हैं ना तो जीवन की नीरसता और ना ही धन कमाने के लिए जो पागल प्रयास है, ना ही आदमी जब बड़ा होता है नौ बड़ा हो जाता है, और ना ही तब जब आदमी बालक रहता है, nor all that is enmity of joy, ना वो सारी चीज़ें, ना एनिमिटी ऑफ जॉय का है शारीरिक पीड़ाओं को। शरीर में जब पीड़ाएँ आती हैं, शरीर में जब व्याधियाँ आती हैं तो इन, इंसान की सुखों को नष्ट कर देती हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है जॉय की एनिमिटी कहा गया है, यानी कि सुखों का शत्रु। तो ये सारी चीज़ें कैन अटरली एबलिश और डिस्ट्रॉय, इन सारे भावों को जो पहले विचार उसके अंदर उत्पन्न हुए हैं, पहले, पहले जो सच्चाई उत्पन्न हुई, हुई उसको समाप्त नहीं कर सकती। तो कह रहा है हेंस, इस प्रकार, in the season of calm weather though far inland be far be, इस शांत मौसम के वातावरण में, इस सुखमय वातावरण में, दो इनलैंड फार बी बी, चाहे हम उस बचपन की यादों से कितने ही दूर आ गए हों, चाहे पहले हमको प्रकृति में जो एटर्नल लाइट दिखाई देती थी उससे हम कितनी भी दूर आ गए हों, our soul have sight that immortal sea, लेकिन फिर भी हमारी आत्मा उस अमरता के संसार को देखती है, अमरता के सागर को देखती है, विच ब्राउट अस इधर, उस जहाँ जो हमको जीवन यहाँ पर लेके आया है, कहना वुमेन ट्रेवल देयर, तो हम इस मन की कल्पना के द्वारा एक ही क्षण में उस असीम सागर में चले जाते हैं। And see the children sport upon the shore, और वहाँ पर बच्चों को समुद्र के किनारे खेलते हुए देखते हैं। And hear the mighty waters rolling evermore, और वहाँ पर जो सागर का पानी है उसको उमड़ते हुए देखते हैं।
तो ये था स्टेंजा नाइन्थ। अब टेंथ में देखते हैं। टेंथ में वो ये बताते हैं कि अब जो एटर्नल लाइट थी जिसको हम बचपन में उस दिव्य ज्योति को देखा करते थे, वो दिव्य ज्योति भले ही अब नहीं है, लेकिन मौसम तो खुशनुमा है। तो फिर कह रहा है then sing ye bird and sing a joyous song, हे पक्षियों गाओ, चहचहाओ, प्रसन्नता भरे गीत गाओ। And let the young lamb bound as to the tabor sound, छोटे मेमने नाचो, नाचो ऐसे जैसे ढोलक बज रहा हो। We in thought will join your throng, हम विचारों में तुम्हारे थ्रॉन्ग, तुम्हारे ग्रुप से जुड़ेंगे। अब हम वहाँ सजीव ना आकर के अब विचारों में तुम्हारे साथ होंगे। Ye that pipe ye that play, तुम जो चहचहा रही हो, ई दैट प्ले, तुम जो उछल कूद कर रहे हो। यहाँ पर ये बात मेमने के लिए कही गई है और यहाँ पर ये बात पक्षियों के लिए कही है। ये that through your heart today feel the gladness of the May, वो सभी लोग जो इस मई के स्प्रिंग सीजन में अपने दिलों के अंदर खुशियाँ मना रहे हैं। What though the radiance which was once so bright, क्या फ़र्क पड़ता है जो एटर्नल लाइट बचपन में काफ़ी तेज दिखाई देती थी। रेडियंस का मतलब जो एटर्नल लाइट है, दिव्य ज्योति, जो दिव्य ज्योति बचपन में बहुत तेज दिखाई देती थी, be now forever taken from my sight, वो हमेशा हमेशा के लिए मेरी दृष्टि से ओझल हो गई है। फिर वो कह रहा है though nothing can bring back the hour of splendour in grass, of glory in flower, अब कोई भी उस क्षण को, उस समय को वापस तो नहीं ला सकता जब घास, घास में चमक दिखाई देती थी, फूलों में चमक दिखाई देती थी। We will grieve not rather find strength in what remain behind, फिर भी हम इस बात पर दुख नहीं मनाएँगे, दुख नहीं मनाएँगे, बल्कि जो कुछ पीछे रह गया है। पीछे क्या रह गया? बचपन जब चला गया है, वो ग्लैडनेस चली गई है, तो सारी चीज़ छीन के नहीं ले गई, बल्कि कुछ मनोभाव तो दे गई, कुछ आध्यात्मिक शक्ति तो दे गई, कुछ सोचने की शक्ति दे गई, तो हम उसी से काम चला लेंगे। यहाँ कहना चाह रहे हैं कि strength in what remains behind, उससे ताकत प्रदान करेंगे अपने आप में जो पीछे रह गया है। तो पीछे क्या-क्या रह गया है वो बता रहे हैं।
In the primal sympathy, primal sympathy का मतलब होता है मौलिक जो सहानुभूति की भावना है, ठीक, which having been must ever be, जो हमेशा से मेरे अंदर है। तो अभी बात कर रहे थे ऊपर कि जो चीज़ बचा हुआ है उससे काम चलाएँगे। तो बचा हुआ क्या है? पहले एक बात बचा हुआ है कि प्राइमल सिंपैथी बची है, यानी कि पहला प्रभाव जो बचा हुआ है वह है मूलभूत सहानुभूति, which having been must ever be, जो दिल के अंदर हमेशा रहनी चाहिए। In the soothing thoughts that spring out of human suffering, दूसरा कह रहे हैं कि वो शांतिदायक विचार हैं या वो शांतिदायक विश्वास है, that spring out the human suffering, जो मनुष्य की जो सफरिंग है उसको निकाल के बाहर कर देती है। तो क्या कहे कि ये शांतिदायक विचार है कि ह्यूमन सफरिंग जो है वो क्षण भंगुर है और ये विश्वास उन दुखों को देखकर घबराता नहीं है बल्कि उनको दूर कर देता है। दो विचार हो गए। तीसरा कह रहा है in the faith that looks through death, उसने तीसरा वो दृढ़ विश्वास दिया है कि जो मौत को इस तरह देखता है कि मौत के बाद जो है आपको ईश्वर लोक मिलेगा। और चौथा प्रभाव जो है इन ईयर्स, उसको बुढ़ापा दिखाई देता है, ब्रिंग्स द फिलोसफिक माइंड। ऐसा नहीं कि बचपन चला गया तो सब कुछ चला गया, अरे बुढ़ापा आया है तो साथ में फिलोसफिकल माइंड भी तो आया है। तो कहने, कहने की बात है कि जब बचपन चला गया तो ये चार चीज़ें तो कम से कम उसके पास हैं। अगली बात स्टेंजा इलेवेंथ की बात हो रही है। फिर कह रहा है O ye fountain meadows hills and groves forbid not. अब यहाँ पर पहले जो बात कही, अभी क्या बात कही थी कि बचपन चला गया है और फिर दूसरी चीज़ें आ गई, तो बचपन के आशीर्वाद चेंज हो गए दूसरी चीज़ों में। तो कह रहा है ओ ई फाउंटेन, हे झरनों, चरागाहों, पहाड़ियों, पेड़ों के झुरमुटों, फॉरबिड नॉट, कल्पना मत करो, उल्टी सीधी कल्पना मत करो, यानी कि भययुक्त कल्पना मत करो। Any severing of our loves, कि हमारा सेवरिंग हो गया है, ये हमारा जो आपस का बीच का प्यार है वो टूट गया है, ऐसी कल्पना मत करना। यहाँ कह रहे हैं कि मेरा और प्रकृति का जो प्रेम है वो हमेशा से जुड़ा हुआ है।
Yet in my heart of hearts I feel your might. बोले मैं अपने दिल के भीतर की गहराइयों में मैं तुम्हारी शक्ति को, मैं प्रकृति की शक्ति को महसूस करता हूँ। I only have relinquished one delight, मैंने केवल एक आनंद को त्यागा है। बोले मैंने सब कुछ थोड़ा छोड़ा है, केवल एक आनंद छोड़ा है। कौन सा आनंद? To live beneath your moral habitual से, मोर हैबिचुअल से यहाँ पर मतलब है जिस प्रकार बचपन में मैं प्रकृति के खुले वातावरण में घूमा करता था, प्रकृति की गोद में एक छोटे बालक की तरह लेटा करता था, वो आनंद छोड़ दिया है। बस मैं अब उतना प्रकृति में घूम नहीं पाता, लेकिन प्रकृति का जो और मेरा संबंध है वो तो मेरे दिल की गहराइयों में विराजमान है। वो शक्ति मैं अभी भी अपने दिल की गहराइयों में महसूस करता हूँ। फिर कह रहा है I love the brook which down their channels fret. मैं उस छोटी नदी को, ब्रूक को प्यार करता हूँ, पसंद करता हूँ, जो टेढ़े मेढ़े रास्तों से नीचे उछल कूद करती हुई आती है। इवन मोर देन, इससे भी बढ़कर, when I trip lightly as they, मैं tripled lightly as they way, मैं उसी तरह उछल कूद करके, उसी तरह उछल कूद करके चला करता था जैसे कि नदियाँ चला करती थी। बोले मैं उससे भी ज़्यादा प्यार करता हूँ। The innocent brightness of a new born day is lovely yet, जो इनोसेंट ब्राइटनेस है यानी कि जो लालिमा है, शुद्ध लालिमा है, न्यू बर्न डे सुबह के समय की, इज लवली येट, मुझको अभी भी प्यारी लगती है। ऐसा नहीं है कि बचपन में प्यारी लगती थी, तो जो सुबह सूरज की विशुद्ध लालिमा होती है मैं उसे अभी भी प्यार करता हूँ। फिर कह रहे हैं the clouds that gather around the setting sun, वो बादल जो छिपते हुए सूरज के चारों तरफ इकट्ठे हो जाते हैं, do take a sober colouring from an eye, तो मेरी आँखों में उनका सोबर कलरिंग दिखाई देता है, यानी कि उनमें एक रक्त लालिमा दिखाई देती है। तो यहाँ पर बात करते हैं कि जॉन वर्ड्सवर्थ उनका भाई था और सत्रह सौ पचानवे में उसकी डेथ हो जाती है। तो कह रहा है सूरज की, ढलते सूरज की लालिमा जिसमें रक्त लालिमा जैसी लगती है, मुझे जो है दुखी कर देती है।
That hath kept watch over man's mortality, जिसमें मनुष्य की मोर्टेलिटी माने नाश दिखाई देता है, मनुष्य की मृत्यु दिखाई देती है। Another race has been and another palms are won, मुझे दूसरे पुरस्कार भी मिले हैं और मैंने दूसरी गति भी दौड़ी है। तो बोले मैंने प्रकृति को, अनदर रेस हैज बीन, मैंने प्रकृति को दूसरे तौर से देखा है, यानी कि दूसरे स्वरूप को समझने के लिए मैंने एक दौड़ और भी दौड़ी है। And other palms are born, और मैंने प्रकृति से दूसरे पुरस्कार, तो यहाँ पर पुरस्कारों की बात कर रहा है, आध्यात्मिक पुरस्कार प्राप्त किए हैं। तो आप आध्यात्मिक पुरस्कार को समझ लीजिए। एक शब्द है, इसको याद रखना है, मिस्टिकल पैंथिज्म। ये है मिस्टिकल पैंथिज्म। इसका अर्थ है कि to see soul in every object of nature, प्रकृति के हर कण में आत्मा के दर्शन करना, जिसको बोलते हैं हर कण में सर्वात्मा के दर्शन करना, ये महसूस करना कि प्रकृति की हर जगह ईश्वर ही ईश्वर विद्यमान है। तो इसको मिस्टिकल पैंथिज्म कहा जाता है और ये लव ऑफ नेचर है प्रकृति के प्रति william wordsworth का, जिसका चरम यही है मिस्टिकल पैंथिज्म। तो फिर इसी की बात इस लास्ट स्टेंजा में william wordsworth कर रहे हैं। Thank to the human heart by which we live, उस ईश्वर, इस मनुष्य के दिल को धन्यवाद, धन्यवाद उस हृदय को जिसने हमको जीवित रखा है। Thanks for its, thanks to its tenderness, इसकी कोमलता को धन्यवाद। It's joy and its fears, इसके आनंद और इसके भय को धन्यवाद। To me the meanest flower that blows can give, छोटा सा छोटा फूल भी जो खिला हुआ है, थॉट उन विचारों को देता है। Do often lie too deep for tears, जो काफ़ी गहराई से मेरे अंदर बसे हुए हैं, फॉर टीयर्स, और उनको सोच करके मेरे मन में आँसू निकल आते हैं। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं कि छोटे से छोटा फ्लावर भी मुझे उस परमात्मा के दर्शन करा देता है। तो ये था आज का भाव, इन लाइंस का एक्सप्लेनेशन। उम्मीद कर रहे पसंद आया होगा। Thank you, all the best.